पर सिक्किम को आज अपना पहला एरपोर्ट मिल गया है आज पिये मोदी ने गांग टॉक के पॉंक्यांग में एरपोर्ट का उद्धातन किया और एरपोर्ट सिक्किम के लोगों और सैलानियों के लिए तो वर्दान है ही साथी देश के लिए सामरिक लहाद से भी बेहत एहम खुबसूरत वाधियों में बसे सिक्किम को पहला एरपोर्ट मिल गया है सिक्किम का पांग्योंग शहर विकास की उड़ान से जड़ गया है सिक्किम का नौ साल पुराना सपना आखिरकार आज पूरा हो गया नौ साल पुराना इसलिए क्योंकि उसी वक्त सिक्किम एरपोर्ट की नीव डाली गई थी प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने पांग्योंग में नए एरपोर्ट का उधगाटन किया क्रिकेट के मैदान में लोग सेंचुरी लगाते हैं आज हिंदुस्तान ने सेंचुरी लगाई है यानि कि ये एरपोर्ट खुलने के बाद पूरे हिंदुस्तान में 100 एरपोर्ट काम करने लग गए है सिक्किम की राजधानी गैंग टॉक से 30 किलोमीटर दूर ये पांग्योंग शहर है लोगों को आने जाने में मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और यहां की लोग आजादी के बाद से एरपोर्ट बनने का इंतिजार कर रहे थे पायरटकों की सबसे पसंदीदा जगों में से एक सिक्किम है लेकिन यहां तक पहुँचने के लिए पहले बाग डोगरा हवाई अड़े पर उतरना पड़ता था जो की सिक्किम से 128 किलोमीटर की दूरी पर स्थे थे लेकिन अब सिक्किम में बने इस हवाई अड़े से लोगों को काफी मदद मिलेगी इस एरपोर्ट को उड़ान योजना से जोड़ा गया है इस योजना के तहट एक गंटे तक के सफर के लिए पच्ची सो चब्वी सो रुपिय तक ही देने होते हैं पांग्योंग एरपोर्ट 206 एकड में फैला है इसको बनाने में 605.59 करोड की लागत आई है जियो टेक्निकल इंजिनिरिंग का इस्तेमाल किया गया है मिट्टी में एरपोर्ट की जरूरतों के हिसाब से बदलाव किये गए है स्लोप स्टेबलाइजेशन तकनीक भी लगाए गई है पांग्योंग में एरपोर्ट हो जाने से परटकों के लिए भी सफर से कम से कम 4-5 घंटे बचे पहले पश्चिम मंगाल के बाग डोरा तरग हवाई जहाँ से उतरो फिर वहाँ से करीब सबासो किलोमेटर तक के उचे नीचे रास्ते पर पांच्छे घंटा ठका देने वाला सफर और तब जाकर के गंटोग पहुच पाते थे लेकिन अब पांच्छे एरपोर्ट इस ठका देने वाली धुरी को मिनिटों में समिटने वाला स्पाइस जेट ने इसी साल 10 मार्ज को कॉलकाता से पांच्छे बीच सफर टेस्ट फ्राइट की थी इसके बाद कम्पनी को सिक्योरिटी क्लेरेंस मिल गया था माना जा रहा है कि पांच्छों को भुटान, नेपाल और थाइलेंड जैसे देशों से जोड़ा जा सकता है जहां लोग छुटिया मनाने जाते हैं पूजा मकड, पांच्छों, जे मेडिया